अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है पोल्ट्री फ़ार्मिंग की नई और एक वीडियो में। तो दोस्तों अभी मेरे फार्म में बाढ़ लिफ्टिंग हो चुके हैं और फार्म क्लीनिंग का काम दोस्तों जारी है। तो फार्म क्लीनिंग ये ऐसा एक चीज़ है, बहुत सारे फार्मर भाई क्या करते हैं उस चीज़ पे ध्यान नहीं देते और सिर्फ बोलते हैं कि मैनेजमेंट से ही सब कुछ हो चाहे तो मैनेजमेंट सही करो तो रिज़ल्ट आते हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ है कि फार्म क्लीनिंग अगर आप सही से नहीं करेंगे तो बहुत दिक्कतें आ सकती है। जैसे कि अगर इस फार्म में, इस शेड्यूल में अगर कोई भी प्रॉब्लम बाढ़ में ज़्यादा है तो वो प्रॉब्लम आने वाले टाइम में बाढ़ में स्प्रेड कर सकती है। तो इसके लिए इस चीज़ को दोस्तों ध्यान रखना ज़रूरी है। और फार्म क्लीनिंग ऐसा एक क्रूशियल चीज़ है, अगर आप एक एक चीज़ को अच्छे से नहीं देखेंगे, अगर आप एक एक चीज़ को अच्छे से नहीं सुनेंगे तो दोस्तों आने वाले टाइम में आपको प्रॉब्लम होगा। तो बहुत सारे फार्मर भाई मेरे आसपास है जो जो क्या करते हैं कि जो पुराना वाला लीटर है उसको एक जगह इकट्ठा करके रखते हैं और नए वाला जो बार्ड आते हैं उसको बोर्डिंग का जो लीटर है वो नया देते हैं और बड़े बार्ड को वही पुराना वाला लीटर देकर फार्मिंग करते हैं। दोस्तों ये अगर आप करते हो तो मत करो, क्योंकि पुराना लीटर में बहुत फंगस होते हैं, बहुत बैक्टीरिया होते हैं। तो बैक्टीरिया क्या करते हैं कि इस वाले जो चालान है उसके अंदर स्प्रेड कर जाते हैं। उसके साथ साथ आप अगर इसी तरह से फार्मिंग करना चा, चाहेंगे तो आने वाले टाइम में आपका जो फार्म के अंदर जो चीज़ है, फार्म के अंदर जो पॉइजन्स है वो बढ़ सकती है और जो एकदम से ही रिज़ल्ट ख़राब आना शुरू हो जाएगा एक बार अगर तो इस चीज़ को आप फॉलो करेंगे। तो इसके लिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि फार्म क्लीनिंग दोस्तों अच्छे से कीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ है। और फार्म क्लीनिंग ऐसा एक चीज़ है, अगर पूरा मैं बताऊंगा तो लगभग 25 से 30 मिनट वीडियो लंबा हो सकते हैं। तो इसके लिए वीडियो को मैं छोटे-छोटे पार्ट में बनाऊंगा। तो पहला काम मैंने जो किया फार्म में बाढ़ को लिफ्टिंग होने के बाद, तो बाहर की तरफ, बाहर की हिस्से आप देख सकते हो, इस वाले जो जगह है वहाँ पर मैं साफ़ सफाई उसने अच्छे तरीके से मैं नहीं करा, करा क्योंकि जो अंदर की तरफ काम इतना ही शेड्यूल ज़्यादा होते हैं कि बाहर की तरफ मुझे साफ़ सफाई करने की वक्त कम मिलते हैं। तो इसके वजह से मैंने क्या किया, बाढ़ लिफ्टिंग होने के बाद बाहर की हिस्से में जो भी पत्ता वगैरह, जो भी डस्ट पड़ा रहता है या फिर जो भी फंगस रहता है उसको मैं अच्छे से साफ़ सफाई मैंने पहले कर लिया। और दूसरी बात, दूसरी काम मैंने कौन सा किया कि मैंने जो हॉफर वगैरह होते हैं फार्म के अंदर उसको अच्छे से मैंने निकाल लिया। जैसे कि ऑटो डिंकर वगैरह मैं बाहर की तरफ निकाल लिया हूँ और इस जो हॉफर वगैरह है उसको भी मैं अच्छे से खोल करके अनइंस्टॉल करके बाहर की तरफ रखा हूँ। इसको एक एक चीज़ को अच्छे से डस्टिंग पे जाएगा, हो सके तो ब्लीचिंग पानी या फिर जो सर्फ पानी, उससे एक एक चीज़ को अच्छे से डस्टिंग होगा। डस्टिंग होने के बाद जब आप इस्तेमाल करेंगे उससे बाद भी उसके ऊपर धूले जम जाते हैं तो उसको अच्छे से साफ करके उसके बाद ही इस्तेमाल करूँगा। वो ये दो चीज़ है। और तीसरी बात है, आज जो काम मैंने शुरू किया, ये डस्टिंग का काम तो जारी है।
उसके साथ साथ फार्म के अंदर जो लीटर वगैरह होते हैं उसको एक जगह इकट्ठा करने की जो काम है वो दोस्तों जारी है। तो जब आप इकट्ठा करेंगे एक एक जगह पर, उस टाइम पे क्या करना है, आपको छोटे एक झाड़ू लेकर इस जगह को अच्छे से इकट्ठा करना है और इसको फेंकने के बाद अच्छे से फिर से डस्टिंग करना है। कोई भी अगर पॉइजन्स रह जाते हैं फार्म के अंदर, कोई भी चीज़ रह जाती है तो आने वाले टाइम में दोस्तों फार्म के अंदर दिक्कतें हो सकती है। ये जो आप देख रहे हो कि बाहर सादा सादा जो पालक है वो अगर रह जाते हैं तो उसमें बहुत पॉइजन्स होते हैं, वो छोटे बार्ड में इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो छोटे बार्ड में अगर पॉइजन्स आ जाते हैं तो दोस्तों पूरे फार्म में अगर जितना भी आप मेहनत करेंगे तो वो मिट्टी में चला जाएगा। तो अगर आप इतने ज़्यादा मेहनत करते हो, हज़ार हज़ार रुपये का मेडिसिन खिलाते हो और हर एक चीज़ करते हो, तो दो चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये सेव करने के लिए क्यों दोस्तों लीटर का इस्तेमाल कर रहे हो? अगर आपका रिज़ल्ट अच्छा होगा तो दो पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये आसानी से ज़्यादा दे देगा बार्ड। लेकिन अगर आप इस चीज़ को इसी तरह से करेंगे कि पुराना लीटर से बार्ड को आ, करेंगे, हो सके तो एक बार एक बार आपका पाँच हज़ार रुपये सेव हो जाए, लेकिन जो आपका रिज़ल्ट में इफ़ेक्ट आएगा वो अगर ज़्यादा होगा। बहुत सारे फार्मर भाई जो पुराना लीटर से चार्ज करते हैं उसका दो के जी इक्कीस सौ बाईस सौ से ज़्यादा बॉडी वेट नहीं आता। मैंने जो खोज लेकर अंदर की बात बता रहा हूँ, लेकिन मेरे फार्मिंग में पच्चीस सौ, चौबीस सौ, तेईस सौ, हाँ कभी कभी बाईस सौ, तेईस सौ तो सैंतीस अड़तीस दिन के अंदर आ जाते हैं। जो जब चालीस दिन के अंदर लिफ्टिंग होते हैं, कभी कभी पच्चीस सौ आ जाता है, कभी कभी चौबीस सौ आ जाते हैं। तो इसका दोस्तों कारण है कि इसी तरह से अच्छे अच्छे फार्मिंग में डस्टिंग को ध्यान रखना, मैनेजमेंट को अच्छे से करना, ठीक है। तो इसके लिए आने वाले टाइम में दोस्तों और भी पोल्ट्री फार्मिंग क्लीनिंग वगैरह वीडियो में डालता रहूँगा, और आप एक एक वीडियो को अच्छे से देखिए, अच्छे से कीजिए, क्योंकि ये सब चीज़ इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये टोटल आपका रिजल्ट तब देगा जब आप एक एक काम को अच्छे से करेंगे। अगर आप डस्टिंग अच्छे से नहीं करेंगे, मैनेजमेंट अच्छे से करेंगे, तो आप सोचेंगे कि मैंने मैनेजमेंट तो सही किया, सही मेडिसिन भी इस्तेमाल किया, लेकिन मेरा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो हर एक चीज़ को दोस्तों आपको अच्छे से करना ज़रूरी है दोस्तों। तो फिर मिलेंगे और एक क्लीनिंग का वीडियो में और एक फार्मिंग का वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।